नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tiwari classes में। आज के इस वीडियो में महादेवी वर्मा की काव्य संवेदना इस विषय पर बात करेंगे। अगर इस वीडियो की रूपरेखा की बात की जाए तो इसके अंतर्गत हम लोग निम्न विषयों पर बात करेंगे। सबसे पहले देखेंगे महादेवी की काव्य संवेदना, फिर आगे देखेंगे महादेवी की कविता में वेदना भाव अर्थात जो वेदनानुभूति जिसको कहते हैं, ये देखेंगे। उसके बाद महादेवी की कविता में रहस्य भावना, इस विषय पर बात करेंगे। महादेवी की कविता में प्रणय की अनुभूति, प्रणय अर्थात प्रेम की अनुभूति, इस पर बात करेंगे। और अंत में उनके कविता में जो सौंदर्य चित्रण है या फिर प्रकृति के सुंदरता का चित्रण है, इस पर बात करेंगे। ये जो सारे टॉपिक है इससे सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाता है, तो अलग-अलग भी प्रश्न पूछा जा सकता है, साथ ही विषयों को मिला मिला कर भी प्रश्न पूछा जाता है। तो चूंकि कई टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो इससे संबंधित जो भी प्रश्न आएगा उसका आंसर आप बहुत आसानी से लिख पाएंगे। तो चलिए वन बाय वन सभी टॉपिक्स को देख लेते हैं। तो पहले समझ लेते हैं महादेवी की काव्य संवेदना। तो महादेवी वर्मा छायावाद की एक प्रतिनिधि हस्ताक्षर हैं। आप जानते हैं कि छायावाद में मुख्यतः हम लोग चार स्तंभों की बात करते हैं, जयशंकर प्रसाद, निराला, महादेवी वर्मा और सुमित्रानंदन पंत। तो इस प्रकार महादेवी वर्मा भी एक प्रमुख छायावाद के प्रतिनिधि हस्ताक्षर हैं। छायावाद का जो काल था अर्थात 1920 से 1936 तक का जो समय था, तो ये युग बहुत ही उथल-पुथल का युग था। राजनीतिक क्षेत्र में, सामाजिक क्षेत्र में, सांस्कृतिक, आर्थिक सभी क्षेत्रों में, सभी स्तरों पर द्वंद्व, संघर्ष, आंदोलन इस युग की प्रमुख विशेषता थी। यही समय था जब भारतीय स्वतंत्रता संग्राम भी जोरों पर था। यही समय था जब गांधी जी ने स्वतंत्रता आंदोलन का नेतृत्व करने लगे। यही समय था जब समाज में जो सामाजिक कुरीतियाँ थी उसे दूर करने के लिए बहुत सारे समाज सुधारक काम कर रहे थे। अर्थात ये जो एक समय था एक विचित्र तरह का समय था। इसीलिए जिस तरह का वो समय था उसी तरह की साहित्यिक रचनाएं भी हुई और छायावाद का काल भी वही समय था। तो इसी पृष्ठभूमि में अन्य संवेदनशील कवियों के समान ही महादेवी ने भी अपनी रचनाशीलता का उपयोग किया। महादेवी जी अपने रचनाओं में प्राय अंतर्मुखी रही है। अर्थात अगर आप देखेंगे, जैसे निराला जी का बात देखेंगे या जयशंकर प्रसाद का बात देखेंगे, तो ये क्या होते, सार्वजनिक रूप से अपनी बातों को खूब रखते थे, लेकिन महादेवी वर्मा अंतर्मुखी ही बनी रही। अपनी व्यथा, वेदना और रहस्य भावना को इन्होंने मुखरित किया। उनकी कविता का मुख्य स्वर आध्यात्मिकता ही अधिक दिखाई देता है। यद्यपि उनका गद्य रचनाओं में उनका उदार और सामाजिक व्यक्तित्व भी काफ़ी मुखर हुआ है। हम यह कह सकते हैं कि महादेवी वर्मा का काव्य प्रासाद इन चार स्तंभों पर अवस्थित है। वेदनानुभूति, रहस्य भावना, प्रणय भाव और सौंदर्यानुभूति। सभी विषय पर हम लोग आगे वन बाय वन चर्चा करेंगे। यदि हम कहें कि महादेवी वर्मा के काव्य का मूल भाव प्रणय है, प्रणय अर्थात प्रेम, तो भी अतिशयोक्ति नहीं होगी। अर्थात इन्होंने मुख्य रूप से प्रेम काव्य की ही रचना की और उनके प्रेम में ही वेदनानुभूति भी दिखाई देती है, रहस्य भावना भी दिखाई देती है, क्योंकि इनका जो प्रेम है ये अलौकिक प्रेम है, तो यहाँ पर रहस्य भावना भी दिखाई देती है और सौंदर्यानुभूति तो हर प्रेम के रचनाओं में लगभग होती ही है। तो जो मूल भाव है वो है प्रणय, और अगर स्वर का बात करें तो मूल स्वर वो तो वेदना का ही स्वर है, है ना। उनकी कविताओं में उदात्त प्रेम का व्यापक चित्रण मिलता है। उदात्त प्रेम अर्थात अलौकिक प्रेम, अर्थात अलौकिक प्रिय के प्रति प्रणय की भावना उनमें थी। नारी सुलभ संकोच और व्यक्तिगत तथा आध्यात्मिक विरह की अनुभूति उनके काव्य के विविध आयाम हैं। महादेवी की कविता में सौंदर्य के विभिन्न रूपों का मनोहर चित्रण हुआ है। उनकी सौंदर्यानुभूति विलक्षण है। वह छायावाद के अन्य कवियों के समान ही सौंदर्य भावना को अपने युग की एक प्रमुख प्रवृत्ति के रूप में अंगीकार करती है। छायावादी युग भारतीय नवजागरण का काल था, जहां सभी स्तरों पर मुक्ति के लिए संघर्ष सक्रिय था। नारी भी अपनी मुक्ति की खोज में रत थी।
इससे पहले का जो समय था, अर्थात जो द्विवेदी युग था, और उससे पहले का जो समय था, आधुनिक काल हो या उससे पहले रीति काल का समय हो, तो उस समय नारियों की स्थिति अच्छी नहीं थी। अब नारियां क्या है, अपनी मुक्ति की खोज में रत थी और ये जो महादेवी वर्मा वो स्वयं भी नारी थी, इसलिए उन्होंने नारियों के दर्द को खूब अनुभव किया और किस तरह से उन्हें मुक्ति मिलना है इस बारे में उन्होंने खूब चर्चा किया। महादेवी में मुक्ति की उड़ान स्पष्ट, असीम और अनंत है। उनमें नारी के अभिमानी रूप की भी अभिव्यंजना हुई है। छायावादी भाव बोध के लिए गीत आदर्श विधा बनकर आई। महादेवी ने अपने काव्य के लिए गीत विधा को भी चुना। आप जानते हैं कि जो महादेवी वर्मा है इन्हें आधुनिक मीरा भी कहा जाता है, क्योंकि ये भी बहुत सारे गीतों की रचना की। अब हम लोग इनके काव्य में वेदना भाव या फिर वेदनानुभूति, करुणा की अनुभूति, इस इस विषय पर अगर इस तरह का कोई भी प्रश्न पूछा जाता है तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं। महादेवी वर्मा की कविता में दुख और करुणा का भाव प्रधान है। वेदना के विभिन्न रूपों की उपस्थिति उनके काव्य की एक प्रमुख विशेषता है। वह यह कहने में संकोच नहीं करती कि वह नीर भरी दुख की बदली है, है ना। ये कविता आपने पढ़ी होगी, है ना, नीर भरी दुख की बदली। एक विचित्र सा सूनापन, एक विलक्षण एकाकीपन बार बार उनकी कविताओं में उमड़ता दिखाई देता है। अल्पायु में ही विवाहित होने के बाद उन्होंने स्वेच्छा से एकांत जीवन का चयन किया था, है ना। ऐसा कहा जाता है कि वो जीवन का अंतिम दिन तक अकेले ही रही, है ना। उसके साथ में बहुत सारे पालतू जीव जंतु रहते थे, है ना। जैसे उनके कहानियों में, लेखों में आपने सुना होगा कि उसके पास बहुत सारे कुत्ते, बिल्लियाँ, यहाँ तक कि हिरन, गिलहरी, है ना, विचित्र विचित्र सियार, कितने तरह के जीव, कितने तरह की पक्षियाँ रहते थे। उन्होंने स्वेच्छा से ही इस प्रकार के एकांत जीवन का चयन किया था। डॉक्टर नगेंद्र का मानना है कि उनके जीवन में जो एकाकीपन था वो किसी प्रभाव की ही then था। पीड़ा का साम्राज्य ही उनके काव्य संसार की सौगात है।
साम्राज्य मुझे दे डाला उस चितवन ने पीड़ा का, ऐसा वो कहती है। विफल प्रेम का यह रुदन महादेवी के काव्य की अंतर्वस्तु है। कवित्री के शब्दों में, मेरी मदिरा मधुवाली आकर सारी ढुलका दी, हंसकर पीड़ा ने भर दी छोटी जीवन की प्याली। महादेवी की वेदना अनुभूतिजन्य होने के कारण उनकी कविताओं में उसकी अभिव्यक्ति भी अत्यंत सहज ढंग से हुई है। उसमें कृत्रिमता कहीं भी दिखाई नहीं पड़ती और जो चीज़ में कृत्रिमता नहीं है वो लोगों को क्या है, ज़्यादा प्रभावित करती है। किंतु यहाँ हमें यह तथ्य ध्यान में रखना होगा कि महादेवी के काव्य में अभिव्यंजित दुख और वेदना जैसे भाव आरोपित बिल्कुल नहीं है। इनका वर्णन तो कवियत्री ने स्वयं किया है। उनका यह कथन इस वक्तव्य की पुष्टि करता है कि हमारे असंख्य सुख हमें चाहे मनुष्यता की पहली सीढ़ी तक भी न पहुंचा सके, किंतु हमारा एक बूंद आंसू भी जीवन को अधिक मधुर, अधिक उर्वर बनाए बिना नहीं गिर सकता। अर्थात उनका कहना है कि हमारे दुख में ही हमारे जीवन का आनंद छिपा हुआ है। किंतु महादेवी की वेदना नितांत वैयक्तिक भी नहीं है। स्वयं उन्होंने अपने जीवन में दुख और अभाव की बात से इनकार किया है। अर्थात वो अगर अपने जीवन की बात करें तो वो कहती है कि वो एकांत में भले ही रही, अकेले जरूर ही रही, लेकिन उन्हें जीवन में कोई दुख या अभाव की बात नहीं सामने आई है ना। उनके वेदना का प्रासाद मुख्य रूप से दो आधार भूमियों पर टिका हुआ है। पहला आध्यात्मिक भावभूमि और दूसरा मानवतावादी भावभूमि। महादेवी ने दुख को आध्यात्मिक स्तर पर ही अपनाया। भारतीय संस्कारों में पली महादेवी करुणा भाव में आकंठ डूबी थी। वेदना की अधिकता उन्हें आध्यात्म के आवरण लेने को बाध्य करती है। जब व्यक्ति वेदना के अनुभव से गुजर चुकता है और उसकी तीव्रता के दंश सह चुकता है तो पराई पीर को उसी धरातल पर खड़े होकर समझ सकता है। यहीं से उसमें समग्र मानव जाति के दुखों के प्रति सहानुभूति और करुणा के भाव जन्म लेते हैं। महादेवी के वेदना भाव प्रासाद की दूसरी आधारभूमि मानवतावादी भावभूमि है। मानव मात्र के प्रति करुणा का प्रत्यक्षीकरण महादेवी के गद्य लेखन में भी देखा जा सकता है। पद्य के क्षेत्र में सांध्य गीत और दीप शिखा तक आते आते उनकी वेदना को मानव मात्र के प्रति करुणा का रूप लेते देखा जा सकता है। यह एक विलक्षण तथ्य है कि महादेवी के काव्य लोक में वेदना की परिणति आनंद में होती है, अर्थात वेदना में भी उन्हें आनंद ही दिखाई देता है। कवित्री दुख और पीड़ा के बोझ तले घूट घूट कर सिसकती नहीं, अपितु निरंतर बढ़ते हुए आनंद भाव की ओर उन्मुख होती है। यह आनंद की ऐसी अवस्था में पहुंच जाती है जहां वेदना की धारा प्रवाहित होकर अंततः आनंद के सागर में ही जा मिलती है। अब हम लोग बात करते हैं महादेवी की कविता में रहस्य भावना। तो पहले हम लोग समझ लेते हैं कि ये रहस्य भावना ये क्या है। तो महादेवी वर्मा के काव्य में रहस्यवाद के सभी पक्षों की अभिव्यंजना हुई है। उनमें कौतूहल और जिज्ञासा रहस्यानुभूति का सबसे पहला चरण होता है। मानव किसी चकित शिशु सा जब ब्रह्मांड के विराट लीला व्यापार को देखता है तो वो बस चकित होकर रह जाता है, और जब उसकी बुद्धि कोई भी व्याख्या प्रस्तुत नहीं कर पाती तो वो रहस्य में डूब जाता है। तो इस तरह से रहस्यात्मक रचनाएं रची जाती है। जैसे अगर कबीरदास की बात करें तो कबीरदास का भी जो रचना है उसको अद्वैतवाद कहते हैं ना। तो अद्वैतवाद जिसमें वो खुद को क्या है, परलोक से जोड़ते हैं, मोक्ष से जोड़ते हैं, है ना, खुद को माया से मुक्त होने की बात करते हैं, है ना। इस लोक का जो दुख है इसे छोड़कर परलोक क्या है जाने की बात करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो कवित्री की सोच है ये थोड़ा सा अलग है, है ना। ये परलोक की बात नहीं करती है, ये मोक्ष की बात नहीं करती है, लेकिन उस परम सत्ता से, उस अलौकिक सत्ता से खुद को जोड़ती जरूर है, है ना। तो कवित्री अपने परम प्रिय से मिलने की इच्छा व्यक्त करती है और वो कहती है, जो तुम आ जाते एक बार, कितनी करुणा कितने संदेश, पथ में बिछ जाते बन पराग, गाता प्राणों का तार तार, अनुराग भरा उन्माद राग, आंसू लेते हुए पग पखार, जो तुम आ जाते एक बार। तो इस तरह की वो रहस्यवादी कविताएं लिखती है। लेकिन जब यह कामना भी पूर्ण होती नहीं दिखाई देती तो वो स्वप्न का सहारा लेने में भी कोई संकोच नहीं करती। वो कहती है, तुम्हें बांध पाती सपने में, या फिर कहती है, मैं पलकों में पाल रही हूँ वह सपना साकार किसी का। इस तरह महादेवी वर्मा एक रहस्यवादी कवि के रूप में केवल अद्वैतवाद से बंध कर नहीं चलती, वह प्रियतम के साथ एकाकार हो जाना चाहती है। वो कहती है, तुम मुझ में प्रिय, फिर परिचय क्या, चित्रित तू मैं हूँ रेखाक्रम, मधुर राग मैं स्वर संगम, तू असीम मैं सीमा का भ्रम, काया छाया में रहस्यमय, प्रेयसी प्रियतम का अभिनय क्या। तो इस तरह हुए क्या है, जो अद्वैतवाद था इससे वो बंद कर नहीं है ना, एक नए तरह का वो रहस्यवाद का वो सृजन करती है। इस प्रकार महादेवी वर्मा में रहस्यानुभूति के विविध रूपों के दर्शन होते हैं। मिलन की इच्छा, स्मरण, स्वप्न और साक्षात मिलन के बाद विरह का अनिवार्य चरण भी आता है। महादेवी की कविता में विरह के उदाहरणों की तो कोई कमी नहीं, बल्कि उनका पूरा काव्य ही विरह के रंग में रंगा हुआ है। उनके समीप तो संपूर्ण जीवन ही विरह का जलजात है, किंतु वह अपनी लघु लघुता को भी स्वीकार करती है और कहती है, क्षुद्र है बुद्ध मेरे प्राण, तुम्ही में सृष्टि तुम्ही में नाश। वो आत्म बलिदान के लिए भी तैयार रहती है। छायावाद का जो ये समय था तो महात्मा गांधी की सक्रियता, किसान आंदोलन, प्रथम विश्व युद्धोत्तर स्थितियों, विश्वव्यापी आर्थिक संकट, श्रमिक हड़तालों, अरविंद घोष, तिलक के विद्रोही तेवरों आदि का काल था। छायावाद ने प्रकृति के प्रति भौतिकवादी दृष्टिकोण और तथाकथित नैतिक रूढ़ियों से मुक्ति का अलख जगाया। यहाँ तक कि छायावाद ने व्यवहारिक जीवन की भौतिकता को और घोर सांसारिकता से मुक्ति पाने के प्रयास में एक नए रहस्यवाद की रचना कर डाली और महादेवी वर्मा इसी नए छायावादी रहस्यवाद की प्रमुख प्रणेता रही। यदि हम मुक्ति को आध्यात्म के स्तर पर देखें, जैसे कि कबीरदास कहते थे, है ना, मोक्ष की बात करते थे, मुक्ति की बात करते थे, अर्थात इस जीव जगत में आवागमन के बंधनों से मुक्ति, है ना, कि बार बार जन्म मुझे ना लेना पड़े और मुझे मुक्ति प्राप्त हो जाए। किंतु इस स्तर पर भी महादेवी ऐसी किसी मुक्ति की अभिलाषा नहीं करती जिसमें इस जगत के सौंदर्य से नाता टूट जाए। जिस मुक्ति का अर्थ जीवन व्यापार का पूर्ण विराम है, उसकी तुलना उनके लिए बंधन ही वरेण्य है। अर्थात उनका कहना है कि इस संसार के सुंदरता से ही अगर मैं दूर चली जाऊं तो उससे बढ़िया तो मुक्ति से बढ़िया क्या है, ये बंधन ही है। वह प्रकृति व्यापार में एक विराट सत्ता के दर्शन करती और उसी के साथ रहस्यात्मक रागात्मक संबंध स्थापित करने को आतुर रहती है, किंतु उन्हें यथार्थ विरोधी रहस्य लोक कभी स्वीकार नहीं हुआ। वो अपनी संवेदनाओं को शोषित उपेक्षित वर्गों से जोड़कर चली। उन्होंने अपने युग की मुक्ति आकांक्षा को अपनी रहस्यानुभूति में स्थान दिया। यह मुक्ति उनके लिए नारी मुक्ति भी थी। महत्वपूर्ण बात यह है कि महादेवी की रहस्यानुभूति मध्ययुगीन संतों के रहस्यवाद से भिन्न है। महादेवी का रहस्यवाद मध्ययुगीन रहस्यवाद की तरह सांप्रदायिक नहीं था और उसके पीछे किसी धार्मिक मतवाद की प्रेरणा भी नहीं थी। वो सांप्रदायिक साधना परक रहस्यवाद से अलग अनुभूति थी, है ना। जब हम लोग भक्ति काल का बात करते थे और उस समय क्या है रहस्यवाद की बात होती थी, तो वो कोई ना कोई धर्म से जुड़ा हुआ बात होता था, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी सांप्रदायिक बात नहीं है। इस तरह से हमने देखा कि महादेवी छायावादी रहस्यवाद के प्रतिनिधि हस्ताक्षर हैं। उनमें रहस्यानुभूति के प्रत्येक चरण की अभिव्यक्ति मिलती है। अब बात करते हैं महादेवी वर्मा की कविता में प्रणय की अनुभूति, है ना। प्रणय अर्थात प्रेम की अनुभूति, है ना, किस तरह की उन्होंने रचनाएं की।
तो प्रणय की अभिव्यक्ति को छायावादी कविता में महत्वपूर्ण स्थान मिला है। कुछ आलोचक तो पूरे छायावादी काव्य को ही प्रेम काव्य की संज्ञा देते हैं। छायावाद का काव्य भारतीय नारी के नवोत्थान का काव्य था, जब वो समाज में बराबरी का दर्जा पाने के लिए संघर्ष कर रही थी, अपने पारंपरिक रूढ़िगत बंधनों को तोड़ने का यत्न कर रही थी और पुरुषों के व्यवहारिक सहचरी बनने की दिशा में अग्रसर हो रही थी। उधर पुरुष को भी यह लगने लगा था कि स्त्री को उसके विशुद्ध रूप में ही समझा जाना चाहिए। तो स्त्री पुरुष संबंध इस युग में अपने लिए नए आयामों की खोज करता दिखाई देता है। और महादेवी वर्मा जो स्वयं भी क्या है, एक नारी है, तो उनके काव्य में प्रेम के एक मूल भाव के रूप में यह प्रकट हुआ है। लेकिन उनका प्रेम जो है ये अशरीरी है, अर्थात ये शारीरिक प्रेम नहीं है। ये कोई एक पुरुष और एक स्त्री के बीच का कोई शारीरिक प्रेम नहीं है। ये क्या है, अशरीरी प्रेम है, अलौकिक प्रेम है, परम सत्ता से प्रेम है, यह करुणा से आप्लावित प्रेम है। अलौकिक दिव्य सत्ता के प्रति उनकी इस प्रणयानुभूति में दाम्पत्य प्रेम की झलक भी मिलती है, लौकिक स्पर्श का आभास भी मिलता है, और जो अलौकिक प्रेम है वो तो है ही। महादेवी की कविता में व्यक्त प्रेम इसलिए भी विशिष्ट है क्योंकि यह एक स्त्री की लेखनी से किया गया स्त्री मनोभावों का चित्रण है, अर्थात एक स्त्री ही स्त्री मनोभावों का चित्रण कर रही है। उनमें स्त्रियोचित लाज संकोच भी है। तो युग के अनुसार जो नवजागृत नारी का अपना अहम है तो वो भी उसमें विद्यमान है। वह विरह के आग में तपती भी है तो संयोग की छाह से भी स्वयं को दूर रखना नहीं चाहती। इस प्रकार उन्होंने प्रणय की विविध स्थितियों का भरपूर आनंद लेते हुए अपनी कविताओं में इनका गहन चित्रण किया है। यह प्रेम वासना रहित प्रेम है, अर्थात यह जो प्रेम है ये वासना रहित प्रेम है, जिसमें उदात्तता का भाव प्रचुरता से मिलता है। महादेवी ने प्रेम के मधुर रूप का चयन किया है। उनका प्रेम प्राकृतिक सौंदर्य से प्रभावित है। इस संदर्भ में उनका स्वप्न दृष्टा होना भी एक उल्लेखनीय विशेषता है। महादेवी वर्मा सहज प्रेम की सहज नायिका है।
प्रणय उनकी कविता का मूल भाव है। उन्होंने प्रेम के मधुर रूप का चयन किया क्योंकि माधुर्य को वो प्रेम का एक महत्वपूर्ण गुण मानती है। उनमें अपने इस अलौकिक प्रिय से मिलने की तीव्र इच्छा है। वह कहती है, जो तुम आ जाते एक बार, कितनी करुणा कितने संदेश, पथ में बिछ जाते बन पराग, गाता प्राणों का तार तार, अनुराग भरा उन्माद राग, आंसू लेते हुए पद पखार, जो तुम आ जाते एक बार, है ना। उन्होंने उस दिव्य विराट पुरुष को अपना प्रेम इष्ट मानकर उनके साथ माधुर्य मूलक रागात्मक संबंध की स्थापना की है। इसलिए उनकी प्रेमानुभूति और रहस्यानुभूति दोनों एक दूसरे में रच बस गई है। अर्थात कहाँ पे उसका प्रेमानुभूति दिख रहा है और कहाँ पे रहस्यानुभूति, इसको अलग कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। ये एक दूसरे के साथ घुल मिल गए हैं। यह रागात्मक संबंध इतनी गहनता और प्रगाढ़ता लेकर उपस्थित होता है कि उसमें दाम्पत्य प्रेम का संकेत मिलता है, जो स्वयं में प्रणय की पूर्णता का ही द्योतक है। अन्य छायावादी कवियों के समान महादेवी वर्मा भी स्वप्न दृष्टा है। अर्थात यथार्थ में मिलन न होने पर वह स्वप्न में अपनी अतृप्त इच्छाओं की पूर्ति कर लेती है। उन्होंने स्वप्न के माध्यम से अनेक गीतों में अपने प्रणयानुभूति को व्यक्त किया है। प्रणय छायावादी कविता का एक प्रमुख अंग है। तो महादेवी की कविता में प्रणय की सभी स्थितियों का चित्रण मिलता है। उनका प्रेम अशरीरी है, अर्थात यह शारीरिक प्रेम नहीं है, किंतु उनमें लौकिक प्रणय की भी अभिव्यंजना हुई है। उनके प्रणय का इष्ट वो दिव्य परम पुरुष है। उनके प्रेम का उद्गम प्रकृति में है। उसके विराट सौंदर्य से प्रभावित हो वो उसकी ओर आकर्षित होती है और माधुर्य मूलक प्रेम में खो जाती है। वो आत्मसमर्पण भी करती है और अपने अभिमान को भी तिरोहित नहीं करती। अर्थात जो नारी सुलभ स्वभाव है वो उसमें दिखाई देता है। अर्थात वो जरूरत पड़ने पर आत्मसमर्पण भी करती है, लेकिन अपने अभिमान को भी नहीं छोड़ती। उनमें स्त्री सुलभ लाज संकोच भी है तो अपनी लघुता के प्रति गर्वानुभूति भी है। विरह की वेदना में वो आकंठ डूबी हुई है। कुल मिलाकर उनका प्रणय व्यापार एक महारास का रूप ले लेता है और उसमें रहस्यात्मकता आ जाती है। उनकी कविताओं में प्रणय की अभिव्यंजना अनुपम और अनूठी है। अब हम लोग बात करते हैं आज का जो अंतिम टॉपिक है, ये है महादेवी की कविता में सौंदर्य चित्रण, अर्थात उन्होंने किस तरह की प्राकृतिक सुंदरता का चित्रण किया है, इस बारे में हम लोग देखेंगे। तो महादेवी की कविताओं में सौंदर्य के विविध रूपों का मनोहर चित्रण हुआ है। सौंदर्य भावना भी छायावाद की एक प्रमुख प्रवृत्ति थी। महादेवी ने न केवल इसे अंगीकार किया, अपितु अपने काव्य में इसे महत्वपूर्ण चित्ताकर्षक रूपाकार देकर समाहित भी किया। उन्होंने सौंदर्य के सूक्ष्म रूप को प्रतिष्ठित और चित्रित किया है। उनकी सौंदर्य दृष्टि प्रकृति और मानव दोनों की ओर आकृष्ट होती है। सौंदर्य की उद्भाविका ये नाम कहा जाता है महादेवी वर्मा का, है ना। तो महादेवी वर्मा सौंदर्य अर्थात सुंदरता की अद्भुत चितेरी है। उन्होंने अखिल ब्रह्मांड में सौंदर्य के दर्शन किए और इस अनुभूति से हुए उन्होंने अपने विविध रूपों का चित्रण भी अपने लेखनी से किया है। उनका काव्य सौंदर्य की खान है और उनके गीतों में सौंदर्य के विभिन्न रूपों की छवियां बिखरी पड़ी है। महादेवी वर्मा के काव्य में विराट सत्ता, प्रकृति और नारी के सौंदर्य का अद्भुत वर्णन मिलता है। अर्थात उन्होंने सिर्फ प्रकृति के सुंदरता का ही वर्णन नहीं किया, बल्कि जो विराट सत्ता है अर्थात जो अलौकिक सत्ता है उसके सुंदरता का भी वर्णन किया, सौंदर्य का वर्णन किया और नारी के सौंदर्य का भी उन्होंने वर्णन किया है। महादेवी ने सर्वत्र एक विराट सत्ता के दर्शन किए हैं। इसी अरूप पुरुष का दिव्य सौंदर्य उन्हें आकृष्ट करता है और वे उसी के चीर सौंदर्य से प्रभावित होकर उसका गुणगान करती है। वह सौंदर्य उन्हें प्रकृति के प्रत्येक उपकरण, प्रत्येक उपादान में दिखाई देता है। इसलिए प्रकृति की सुषमा का वर्णन उनके संदर्भ में एक परम प्रिय के सौंदर्य का ही वर्णन है। इसलिए उनकी सौंदर्यानुभूति में रहस्यात्मकता की उपस्थिति दिखाई देती है। महादेवी प्रकृति के समस्त उपकरणों, समस्त व्यापारों में उस दिव्य सौंदर्य का ही दर्शन करती है। इसलिए उन्होंने प्रकृति के सभी उपादानों, सभी रूपों का चित्रण अपनी कविताओं में किया है।
महादेवी प्रकृति के प्रत्येक उपकरण, प्रत्येक रूपों में उस दिव्य पुरुष के सौंदर्य के ही दर्शन करती है, इसलिए प्रकृति का कोई भी रूप उन्हें विचलित नहीं करता। प्रकृति का शांत रूप जैसे उसके हृदय में एक चंचल लय भर देता है, तो उसका रौद्र रूप भी वैसे ही आत्मा को प्रशांत स्थिरता देता है। इस तरह महादेवी ने अपनी व्यक्तिगत प्रणयानुभूति और वेदनानुभूति की अभिव्यक्ति के लिए भी प्रकृति का सहारा लिया है। जो कुछ वह सीधे सीधे प्रत्यक्ष रूप से नहीं कह सकती थी, प्रकृति का आवरण लेकर वो सब कुछ अत्यंत सहज और सरल ढंग से कह जाती है। छायावाद युग में नारी की नव प्राप्त छवि और स्वतंत्रता से प्रेरित होकर स्वयं स्त्री होने के नाते महादेवी ने नारी मुक्ति की चेतना को भी कहीं अधिक सुंदर ढंग से व्यक्त किया है। महादेवी ने जो रूपक बांधे हैं उनमें अधिकतर प्रकृति पर नारी रूप का ही आरोपण मिलता है, अर्थात प्रकृति को भी उन्होंने नारी रूप में ही चित्रित किया है। महादेवी ने भी स्त्री के आंतरिक सूक्ष्म सौंदर्य का चित्रण किया है। आप कह सकते हैं कि महादेवी ने अधिकतर रचनाओं में स्त्री के आंतरिक सुंदरता का ही वर्णन किया है। वो स्थूल चित्रण से बचती रही है। हाँ, कहीं कहीं पर वो क्या है, स्थूल जो चित्रण है वो भी करती हुई दिखाई देती है। जैसे कि वह वयः संधि के विभिन्न सौंदर्य का चित्रण इस तरह से करती है कि सजनी तेरे दृग बाल, चकित से विस्मित से दृग बाल, आज खोए से आते लोट, कहाँ अपनी चंचलता हाट, झुकी जाती पलकें सुकुमार, कौन से नव रहस्य के भार। इस प्रकार हमने देखा कि महादेवी सौंदर्य की उद्भाविका है। उनके काव्य में दिव्य पुरुष, प्रकृति और नारी के माध्यम से सौंदर्य का अभिव्यक्ति मिला है। उनकी कविताओं में चित्रित सौंदर्य स्थूल न होकर सूक्ष्म और आंतरिक सौंदर्य है। तो इस प्रकार आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर कर सकते हैं। चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।